स्टार्ट करते हैं डिफरेंस बिट्वीन नैशनल पार्क एंड सेंचुरी इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है नैशनल पार्क जो होता है वो प्रोटेक्शन देता है लेकिन किसको फ्लोरा एंड फॉना को यानि कि जितने भी पेड पौधे सब कुछ हैं उन सब को प्रोटेक्शन देगा चाहे वो पेड हो चाहे वो वहाँ का लैंड्सकेप हो या फिर वहाँ के आनिमल्स हो ठीक है नैशनल पार्क एंड सब को प्रोटेक्शन देता है और इससे बड़ा डिफरेंस है कि नैशनल पार्क के अंदर प्रोटेक्शन दोनों चीजों को मिलती है फ्लोरा एंड फॉना फ्लोरा मिंस पौधे वगरा एंड फॉना मतलब जितने भी आपके आनिमल्स होते हैं और वाइड लाइफ से पता चल रहा है कि वहाँ पे फॉना को यानि की आणिमल्स को प्रोटेक्शन मिलती है फhos फॉना एंडर अनिमल्स को प्रोटेक्शन दो होते हैं मतलब किसी आनिमल्स को अगर कुछ घास खाने हैंрий को श्यूभ इर वह लाइफ होता है third point है cultivation of land is not allowed यहाँ पे आप कोई भी land को cultivate नहीं कर सकते हो वहाँ पे कुछ उगा के उसमें से कुछ लिजा नहीं सकते हो यहाँ पे national park में बहुत restricted होता है आप जो भी चीजे नॉर्मल कहीं कर सकते हैं यहाँ पे आप नहीं कर सकते हैं लेकिन cultivation of land is allowed in century जो wildlife century होती है वहाँ पे land को cultivate कर सकते हैं उगा के accordingly अपने benefit के according निकाल सकते हैं हाँ उतना open नहीं होता बट काफी चीजे open है as compared to national park private ownership is not allowed कभी national park के अंदर किसी की भी private ownership नहीं होती कि वो land उसका है या फिर वो particular part उसका है या उसने privately वो खरीद रखा है या वो उसका owner है ये सब चीजे national park के अंदर नहीं होती लेकिन जब हम बात करते हैं century की तो private ownership वहाँ पे allowed होती है वहाँ पे थोड़ा सा land हो सकता है किसी ने खरीदा हो चाहे कोई मतलब किसी और purpose से खरीदा हो benefit के लिए खरीदा हो लेकिन वहाँ पे private ownership allowed होती है ठीक है उसके बाद है national park की जो boundary है वो बहुत अच्छे से marked होती है ठीक है कि ये चीज है ये area है यहाँ से start हुआ है और यहाँ तक जाएगा और ये पूरा fix है ठीक है एकदम clear होती है लेकिन sanctuary के अंदर ऐसा नहीं होता वहाँ पे जो boundary है वो बहुत अच्छे से marketing नहीं होती बहुत अच्छे से मतलब clear नहीं होती है थोड़ा open है पूरा area है वहाँ पे जितने भी accordingly जिसको जुरूत है कई चीज़े वो change use कर सकते है change कर सकते है तो basic difference जो national park और sanctuary के बीच में है वो यही है कि national park में focus दोनों पे है आपके flora, fauna, wildlife, ecology उस जगे की सब पे लेकिन century में जो focus है that is on animals तो यह था difference between national park and century अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like, comment, subscribe और share करना मत भूलिएगा अगर आपको इसको detail में देखना है 12th ecology को तो मेरे चैनल पे जाके 12th biology की playlist में ecology को देखिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please इस चैनल को subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ share कीजिए Indian study youtuber Thank you